Hello everyone, welcome back to our channel English Madhyam. English Madhyam के प्लेटफॉर्म पे मैं हूँ आपकी एडुकेटर प्रियंका ठाकुर और हम सॉल्व कर रहे हैं editorial based practice exercise. Start करते हैं आज का session with thought of the day, that is the key to success is to focus on your goals and not obstacles. यानी कि आपको सफलता हासिल करने के लिए जो आपका लक्ष्य है उससे जुड़े हुए जो भी परेशानियाँ हैं, दिक्कतें हैं, उनके ऊपर फोकस नहीं करना है, आपको फोकस करना है आपके लक्ष्य के ऊपर। ठीक है, स्टार्ट करते हैं reading comprehension and practice exercise for SSC CGL 2024। Divorce can be the true test of marriage. बोल रहे हैं डिवोर्स जो है वो मैरिज का असली परीक्षा होती है। This was one take away from the a case SC जज this week. ये एक मुख्य टेक अवे, टेक अवे मतलब कंक्लूजन था जो सुप्रीम कोर्ट ने एक केस जज किया इस हफ्ते, उससे, उस केस से ये हमने निष्कर्ष निकाला है। It was hearing a couple that on its path towards divorce took a singular leap. ये एक ऐसे कपल के डिवोर्स का केस लड़ रहे थे, उसकी सुनवाई करते थे जब उनने एक बहुत ही यूनिक, सिंगुलर लीप मतलब बहुत ही यूनिक कदम उठा लिया, बहुत ही यूनिक फैसला दिया, and ask for its marriage to be declared invalid instead. और उन्होंने डिवोर्स लेने के बजाय इस शादी को ही इनवैलिड करार देने की बात करी, यानी कि ये शादी ही लीगल नहीं थी, इनवैलिड थी। On the grounds that no customs, rites and rituals had been performed. और तर्क क्या दिया गया कि हमने कोई भी कस्टम्स जो होते हैं, ट्रेडिशंस का फॉलो नहीं करा, जो धार्मिक क्रियाएं होती हैं उनका फॉलो नहीं करा, और इस शादी में कुछ भी ऐसी चीज़ें नहीं हुई थी। Justice B V Nagarathna and Augustine George Masih granted the required relief. उन्होंने इस फैसले को स्वीकार भी कर लिया, उनको जो चाहिए था वो उनको मिल भी गया। ठीक है। And also an illuminating tutorial on Hindu marriage act. और इल्यूमिनेटिंग मतलब प्रकाश डालने वाला, ट्यूटोरियल मतलब एक तरीके का गाइड। और ये जो फैसला था ये एक इल्यूमिनेटिंग प्रकाश डालने वाला गाइड था। किसके ऊपर था डालने वाला, रोशनी किसके ऊपर डाली गई? हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के ऊपर। In a nutshell, per law a marriage performed without appropriate ceremonies cannot be said to be solemnized. बोल रहे हैं कि अगर संक्षेप में कहें तो लॉ के अनुसार कोई भी शादी जो बिना रीति रिवाजों के, बिना कोई सेरेमनीज के हुई है, उसको आप said to be can not be said to be, उसको आप संपन्न शादी नहीं मान सकते। ठीक है, उसको आप ये नहीं बोल सकते कि हाँ जी शादी हो गई है। ठीक है, why is this jaw dropping? अब ये बड़ा ही अचंभित करने वाला क्यों है? Because up and down the country Indians get married in glorious diversity of ways. क्योंकि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, नॉर्थ से लेकर साउथ तक, ईस्ट से लेकर वेस्ट तक देश में हम हिंदुस्तानियों के पास बहुत सारी विविधताएँ हैं कि हम जैसे मर्ज़ी चाहें, बहुत धूमधाम से शादी करना चाहें तो वैसे कर सकते हैं, कोर्ट में जाके करना चाहें तो वैसे कर सकते हैं, सादगी से करना चाहें, जैसे मर्ज़ी करना चाहें हम कर सकते हैं, ठीक है। And all of these should have equal standings in the standing in the eyes of modern law, और इन सभी को बराबरी का अधिकार होना चाहिए लॉ की नज़र में। But between the different laws that pronounce rigidities on the matter they don't. लेकिन जो अलग-अलग लॉज हैं जो कि क्या करते हैं, घोषित करते हैं, क्या घोषित करते हैं, रिजिडिटी, कठोरता, किसके ऊपर, इस मसले के ऊपर कठोरता दिखाते हैं, वो ऐसा नहीं मानते। The judges in this instance declared marriage is not an event for song and dance and winning and dining. बोल रहे हैं वाइनिंग एंड डाइनिंग बोल रहे हैं। इस केस में जजेस ने बोला कि भाई शादी कोई नाच गाने का महोत्सव नहीं है, कोई खान पीने का महोत्सव नहीं है। But why can't it be, लेकिन ऐसा क्यों नहीं हो सकता? और rather in the countless cases where it already is, surely law shouldn't ruin the party. बोल रहे हैं और कई सारे ऐसे केसेस जहाँ पे एक्चुअल में शादी को एक नाच गाना, हँसी माहौल, ये वाला उत्सव मान के चलते हैं, तो उसमें कोर्ट को या सरकार को या फिर ये जो हमारी लॉ, लॉ एंड ऑर्डर है, व्यवस्था है, उसको ruin the party, shouldn't ruin the party मतलब ख़राब नहीं करना चाहिए, उसको परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है, उनको परेशान नहीं करना चाहिए, जो लोग ऐसे करना चाहते हैं उनको परेशान नहीं करना चाहिए। HMA itself has been criticized for flattening wedding practices over time. बोल रहे हैं H M A, H M A मतलब हिंदू मैरिज एक्ट को भी क्रिटिसाइज़ किया जाता है। क्यों? क्योंकि वो बोल रहे हैं कि उसमें कमी आ गई है। क्या चीज़ की कमी आ गई है? वेडिंग प्रैक्टिसेस, जो लोग शादियां कर रहे हैं उसमें कमी आ गई है कई समय के अंतराल के बाद में। As examples, scholars point to the fading of matrilineal practices like Aliyasantana in Karnataka and Marumakkathayam in Kerala. बोल रहे हैं कि जैसे कि उदाहरण के तौर पे स्कॉलर्स ने कई जो मैटरनल साइड की कुछ रिश्ते होते हैं, कुछ कस्टम्स होते हैं, उनको फॉलो करने का प्रैक्टिस को धुंधला होता दिखाई देना, ऐसा कहा है कि भाई लड़के वाले तो अपनी धूमधाम करते रहते हैं, लड़की वाले के साइड की जो प्रैक्टिसेस हैं उनको नज़रअंदाज किया जा रहा है और धीरे-धीरे करके वो खोती जा रही हैं। जैसे कि अलियासंतना जो होता है कर्नाटका में और मारू मा कट कथ्यम होता है केरला में, इस तरीके की प्रैक्टिस अब ख़त्म होती जा रही है। Besides it only refers to सगाई, कन्यादान एंड सप्तपदी। बोल रहे हैं इसके विपरीत ये केवल इन चीज़ों को रेफर करते हैं। शादी का मतलब मतलब सगाई होगी, कन्यादान करेगा लड़की का बाप और सप्तपदी, ये सिचुएशंस होती हैं। That's very dispiriting for say Shubhodrishti and Arundhati nakshatra. बोल रहे हैं ये बड़ा ही निराश करने वाला है। शुभ दृष्टि और अरुंधति नक्षत्र के लिए ये बड़ा ही निराश करने वाला है। Not to mention not to mention all the marriages that completely sidestep the name Trinity. और यहाँ पे हमें उन शादियों का भूलना नहीं चाहिए जो बिल्कुल ही इन सब चीज़ों को सगाई, कन्यादान और सप्तपदी इन तीनों को नज़रअंदाज कर देती है, साइड लाइन कर देती है। हमें उन शादियों को भी नहीं भूलना चाहिए क्योंकि कई लोग सीधा कोर्ट में जाके मैरिज कर लेते हैं, राइट। तो वो लोग थोड़ी ये सब चीज़ें कर रहे हैं, तो उनके लिए थोड़ी शादी का मतलब केवल सगाई, कन्यादान और सप्तपदी यही चीज़ें रह गई हैं। Is there any elegant solution to all this confusion and exclusion? बोल रहे हैं क्या इसमें कोई अच्छा टेस्टफुल कुछ रिफाइंड ऐसा कुछ सोल्यूशन निकल सकता है इस पूरे कन्फ्यूजन को और एक्सक्लूजन को? एक्सक्लूजन मतलब किसी चीज़ को दरकिनार कर देना। यस, हाँ है। The state should remain the registry for all marriages, कि सरकार के अंतर्गत ही सभी शादियों का पंजीकरण होना चाहिए, but no longer have anything to do with the sacraments and ceremonies. लेकिन सरकार का क्या सेरेमनीज परफॉर्म की जाएंगी, क्या राइट्स एंड रिचुअल्स परफॉर्म किए जाएंगे, उनके ऊपर सरकार का हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। ठीक है, कोई किस तरीके से करना चाहता है वो कर सकता है, लेकिन शादी रजिस्टर तभी होगी जब पंजीकृत करवाई जाएगी, तभी शादी मानी जाएगी। The Special Marriage Act 1954 does wear the dress of such a solution. जो बोल रहे हैं स्पेशल मैरिज एक्ट है वो इस भूमिका को, इस तरीके के सोल्यूशन की भूमिका को ज़रूर निभाता है। But from its thirty day notice to how it's been undermined by anti conversion laws. लेकिन अब इसमें क्या होता है, स्पेशल मैरिज एक्ट के लिए आपको तीस दिन पहले एक नोटिस देना पड़ता है, ठीक है, कि हाँ हम शादी करने वाले हैं, उसका तीस दिन का नोटिस पीरियड होता है। उसके बाद में अब किस तरीके से यहाँ पे एंटी कन्वर्जन लॉज के को लागू करके इस स्पेशल मैरिज एक्ट को कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है। Its embodied reality is citizen unfriendly. तो इसका जो अब आ, अब जो इसका प्रावधान रह गया है स्पेशल मैरिज एक्ट का, वो सिटीजन्स के लिए कुछ ज़्यादा फ्रेंडली नहीं है, अनफ्रेंडली है, यानी कि वो लोगों के लिए अब अनुकूल नहीं रह गया। Moreover, the vast majority of marriages take place under other religion based laws. बोल रहे हैं और इसके अलावा जो ज़्यादातर मैरिजेस होती हैं, वो अधिकतम मैरिजेस जो होती हैं वो रिलीजन बेस्ड लॉज के तहत होती हैं, which like H M A have very specific requirements for a solemnized marriage, जिसके, जिसमें हिंदू मैरिज एक्ट के अनुसार बहुत कुछ रिचुअल्स राइट्स रिक्वायर्ड होती हैं, कुछ स्पेसिफिक प्रावधान करने होते हैं जब ही वो शादी संपन्न मानी जाती है।
What we need is a dramatically reformed version of S M A. तो हमें अब की क्या हमारी ज़रूरत है इस वक्त की कि हम S M A special marriage act का रिफॉर्म, ट्रांसफॉर्म्ड एक कुछ नया वर्जन उसका लेकर आए, where it becomes the sole interface between the state, law and citizen, जहाँ पे केवल ये जो कानून है यही नागरिकों के बीच में, लॉ के बीच में और सरकार के बीच में एक इंटरफेस, उनके बीच में एक माध्यम हो कम्युनिकेशन का, ये लॉ ही हो, ठीक है। कोई अपना पर्सनल, इससे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी आएगी वो अपना पर्सनल ओपिनियन दूसरों के ऊपर थोपेगी नहीं कि नहीं हम इस चीज़ को गलत मानते हैं तो आपको भी गलत माननी पड़ेगी, वो चीज़ नहीं होगी। Why should the state only recognize marriages that limit themselves to a rigid menu of options? बोल रहे हैं कि क्यों जो हम मैरिजेस हैं उनको तभी आ, मानेंगे, तभी उनको मान्य मान्यता देंगे कि हाँ ये शादी संपन्न हुई है, जब हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं कि हाँ हम कोर्ट मैरिज कर सकते हैं, हम क्रिश्चियन तरीके से मैरिज कर सकते हैं, कोई मुस्लिम तरीके से कर सकता है, कोई नहीं कुछ ज़्यादा कोर्ट मैरिज भी नहीं करना चाहता, बस अपने चार रिश्तेदारों के बीच में भी कर सकता है, ठीक है। तो हमारे पास इतने सारे ऑप्शंस हैं, तो हमें वो क्यों वो स्टेट को ही चाहिए कि भाई सरकार ही हमें अधिकार देगी शादी का, सरकार ही बोलेगी कि हाँ इस तरीके से शादी होगी तभी वो शादी मानी जाएगी, ऐसा क्यों है? रियल इंडिया सर्टनली डजेंट, जो वास्तविक हिंदुस्तान है वो इस बात से तर्क, तर्क नहीं रखता। क्वाइट हैप्पीली सो, शुक्र है, बहुत खुशी की बात है ये। But S C reminded us how vulnerable this happen happiness is, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने हमें याद दिला दिया कि ये जो खुशियाँ हैं ये कितनी वल्नरेबल हैं, कितनी रिस्क पर हैं। Better check if your wedding meets the appropriate ceremonies criteria, तो इससे बेहतर है पहले ही चेक कर लो कि क्या आपकी जो शादी है वो उन रीति रिवाजों के अनुसार हुई है जिसके तहत कल को आपको कोई ये नहीं बोला जा सकता कि भाई नहीं जी आपने तो रीति रिवाज माने नहीं, आपकी तो शादी हुई नहीं है, ठीक है। सो ये था पैसेज। पैसेज बेसिकली एक कोई केस हुआ है, ठीक है, उसके अंदर दो व्यक्तियों ने ये बोला कि भाई हमारी शादी क्योंकि रीति रिवाजों से नहीं हुई तो आप इस शादी को ही इनवैलिड मान लो। डिवोर्स लेना चाह रहे थे वो दोनों व्यक्ति एक दूसरे से, अब डिवोर्स लेने के बजाय उन्हें शादी ही रद्द करवा दी। तो उसके ऊपर ये राइटर जो है इतना लंबा चौड़ा बता रहे हैं कि भाई रीति रिवाजों से होना क्यों ज़रूरी है, इसमें सरकारों का क्या लॉ रोल होता है, लॉ क्या कहता है, क्या हमें ज़रूरत है उसमें परिवर्तन लाने की, ये सब चीज़ उसने बताई। टोन कैसी है पैसेज की? इनडिफरेंट, जिससे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है, जो ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। तो यहाँ पे इनडिफरेंट नहीं है टोन पैसेज की, क्योंकि यहाँ पे उनने स्ट्रॉन्ग अपने ओपिनियंस पॉइंट आउट करे हैं राइटर ने। एम्यूज्ड, एम्यूज्ड मतलब बड़े ही आश्चर्यचकित रहना, बड़ा ही हाँ अरे ऐसा कैसे हो सकता है, वैसे वैसी वाली स्थिति, तो ऐसा भी नहीं है। सिंपथेटिक, सहानुभूति रखते हैं किसी से, सहानुभूति भी नहीं रखते, वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं। Option A critical is correct.
What is the main theme of the passage? The necessity of traditional ceremonies in marriage, कि शादी के अंदर ट्रेडिशनल सेरेमनीज का कितना महत्व है। तो पैसेज का मसला वो नहीं था। पैसेज का मतलब ये है कि यहाँ पे लीगल लॉ क्या कहता है, हमारे हिंदुस्तान में डाइवर्सिटी कितनी है, उसकी जटिलताएँ कितनी हैं, हमारे पास ऑप्शंस कितने हैं। अब ज़रूरी थोड़ी एक हिंदू हिंदू से ही शादी कर रहा है, आज के डेट में हिंदू मुस्लिम से शादी कर रहा है, क्रिश्चियन से कर रहा है, पारसी से कर रहा है और वाइस वर्सा बाकी सब आपस में कर रहे हैं शादी, राइट। तो अब अगर सपोज करो कि एक हिंदू ने एक पारसी से शादी करनी है तो वो कौन से रीति रिवाजों को मानेंगे? अगर मान लो कि उनने केवल हिंदू धर्म के अनुसार शादी करी तो क्या पारसी धर्म के अनुसार उनकी शादी वैलिड नहीं है? तो भी वैलिड होएगी ना, क्योंकि उनने शादी करी, रजिस्टर हुई उनकी शादी, उनने हिंदू रीति रिवाज से करी चाहे पारसी से करी। तो बोल रहे हैं कि ये प्रावधान क्यों है कि सर्टेन कुछ रिचुअल्स परफॉर्म होंगे तभी वो शा-, शादी संपन्न होगी। तो यहाँ पे क्या है, legal complexities and diversity in marriage practices, option B is correct. What does the case described in the passage illustrate about the role of traditional ceremonies in the legal recognition of marriages under Hindu Marriage Act? बोल रहे हैं कि पैसेज में क्या रोशनी डाली गई है, क्या बताया गया है कि ट्रेडिशनल सेरेमनीज का क्या महत्व होता है जब कानूनी तौर पे किसी शादी को अप्रोप्रिएट मानना हो according to Hindu Marriage Act. तो पैसेज में बताया गया कि कुछ सेरेमनीज हैं जिनका पालन करना महत्वपूर्ण है, अगर वो नहीं पालन किया जाता तो शादी हम नहीं मानते कि संपन्न हुई है। ठीक है, अंत में पंडित जी भी बोलते हैं अब सं-, शादी संपन्न हुई, तो वो क्यों बोलते हैं कि उनने सारे रिचुअल्स फॉलो किए हैं, सारे प्रावधान जो हिंदू शास्त्रों में लिखे हैं वो फॉलो किए हैं और उनके अकॉर्डिंग अब शादी संपन्न है। अब ये दोनों हस्बैंड एंड वाइफ के। The case highlights that the Hindu Marriage Act 1955 requires traditional ceremonies for a marriage to be legally recognized, correct है, reflecting a rigid interpretation that may not align with modern diverse practices, बिल्कुल करेक्ट है। अब अगर पहले की बात बोलते तो भाई तब हिंदू हिंदू से ही शादी कर रहे थे, राइट। तो उस टाइम पे ये प्रावधान कि हाँ सात फेरे हुए, मंगलसूत्र पहनाया, सिंदूर लगाया, कन्यादान किया, ये सब चीज़ें जो हैं इनसे पता चल गया कि हाँ शादी हुई। लेकिन अगर एक हिंदू और एक मुस्लिम शादी कर रहे हैं, हिंदू और सिख शादी कर रहे हैं, तो ज़रूरी नहीं, अब जो अमीर लोग हैं वो तो चोचले करते हैं, वो तो दो दो सेरेमनीज कर लेते हैं, हिंदू भी कर लेंगे, पंजाबी भी कर लेंगे, राइट। लेकिन जो गरीब परिवार है वो थोड़ी दो दो सेरेमनीज कर सकते हैं, तो वो तो एक ही करेंगे। पर अब वो एक सेरेमनी परफॉर्म करने के चक्कर में क्या दूसरे जो समुदाय के लोग हैं वो उस शादी को इनवैलिड मानेंगे? ठीक है, तो ये क्यों है ये प्रावधान? So option A is correct.
Based on the discussion in the passage, which of the following best reflects the criticism of Hindu Marriage Act 1955 regarding cultural diversity? बोल रहे हैं पैसेज के अनुसार हिंदू मैरिज एक्ट 1955 का कहाँ पे क्रिटिसिज्म किया गया है, किसके बारे में? कल्चरल डाइवर्सिटी के बारे में। ठीक है, पहला है the act has been praised for preserving traditional marriage ceremonies across different Indian cultures. तो इसका जो कल्चरल डाइवर्सिटी के प्रति क्रिटिसिज्म था वो तो नहीं दिखता यहाँ पे, सो इनकरेक्ट है। The act has been criticised for not acknowledging and preserving matrilineal practices such as Aliyasanthana and Murumaka Makka Thayam. ठीक है, इस तरीके की जो माँ, माँ की साइड की सेरेमनीज हैं उनको रिकग्नाइज नहीं करते, इस बात के लिए उनको क्रिटिसाइज किया गया, which have faded over time, जो कि समय के साथ में ख़त्म होने की कगार पर है। What is implied in the passage about the effectiveness of the Special Marriage Act of 1954 in addressing the issues of religious ceremonies in the marriage? बोल रहे हैं जो स्पेशल मैरिज एक्ट है उसका क्या प्रभावशाली चीज़ें हैं कि हाँ भाई अगर कुछ रिलीजियस सेरेमनीज होती हैं या नहीं होती हैं तो उस समस्या को ये कैसे निपट सकता है। तो आप हमने पढ़ा था इसमें थर्टी डेज़ का एक नोटिस पीरियड होता है, उसके बाद में जो एंटी कन्वर्जन लॉज होते हैं इनसे क्या है इसकी इफेक्टिवनेस के ऊपर असर पड़ रहा है। The S M A provides a secular framework for marriage but is hindered by its 30 day notice requirement and challenges from anti-conversion laws. बिल्कुल करेक्ट है कि एस एम ए जो है वो एक सेक्युलर फ्रेमवर्क, सेक्युलर ढांचा देता है हमें। ठीक है, उसमें किसी धर्म का नहीं कि ना हिंदू धर्म की बात, ना मुस्लिम धर्म की बात, ना सिख, ना ईसाई, ना जैन, ना क्रिश्चियन, किसी धर्म की बात नहीं। ठीक है, उसमें क्या है शादी किस तरीके से होगी वो लिखा गया है कि हाँ भाई अगर दो अलग-अलग समुदाय के लोग हैं तो वो कैसे शादी कर सकते हैं। तो लेकिन इसके ऊपर भी अभी हाल फिलहाल में रिसेंटली कुछ नए लॉज आए हैं, संविधान को फेरबदल किया गया है, तो उसके अनुसार इसमें अब शादी करने के लिए पहले तीस दिन का नोटिस देना पड़ेगा कि हाँ जी हम दोनों शादी करना चाहते हैं। तो आपको पता है ऐसे केसेस में शादियाँ होती कैसे हैं, लग-, अक्सर लड़का और लड़की भाग के शादी कर होते हैं। अगर पेरेंट्स अग्री कर जाएँ तो वो किसी ना किसी एक धर्म के अनुसार कर लेंगे शादी, लेकिन ऐसे केसेस में यूजुअली क्या होता है वो भाग के शादी कर होते हैं। अगर थर्टी डेज़ का नोटिस पीरियड देंगे तो पकड़े जाएँगे, फिर या तो फैमिली वाले ब्रेन वॉश कर देंगे या फिर ऑनर किलिंग के मामले सामने आने लगेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ है। और फिर इसमें एंटी कन्वर्जन जो लॉज हैं कि नहीं भाई हमारी लड़कियों को बहला फुसला के वो किया जा रहा है, तो उस तरीके के जो लोगों की सोच वाले लोग हैं वो इसको एस एम ए को, स्पेशल मैरिज एक्ट को कमज़ोर करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, ऐसा राइटर कह रहे हैं। प्लीज़ मेरा ओपिनियन नहीं है, मेरे ऊपर मत आप कमेंट्स करने लगना कि मैम ने ऐसा बोल दिया, मेरा ओपिनियन नहीं है, राइटर क्या कह रहे हैं बस वो बताया है। ठीक है, so option A is correct.
According to the passage, which of the following best illustrates the impact of Hindu Marriage Act on traditional wedding practices? बोल रहे हैं पैसेज के अनुसार हिंदू मैरिज एक्ट का ट्रेडिशनल वेडिंग प्रैक्टिसेस के ऊपर क्या इम्पैक्ट रहा है। तो उन्होंने बोला ना कि माँ की साइड के जो रिचुअल्स हैं वो भूलते जा रहे हैं और केवल सगाई, कन्यादान और सप्तपदी इस तक सीमित रह गया है, right. The HMA promotes specific ceremonies such as Sagai, Kanyadan and Saptapadi, which has resulted in marginalization of other traditional practices. बिल्कुल करेक्ट है। So option A is correct. अब यहाँ पे S1 और S4 statement दिए हैं, P Q R S में से S2 और S3 find out करना है, ठीक है। सबसे पहले it is well known that collaborations between industry and academia can be mutually beneficial. बोल रहे हैं ये तो जग जाहिर बात है, ये तो सबको पता है कि भाई अगर इंडस्ट्री सेक्टर के बीच में और एकेडमिक्स के बीच में यानी कि स्कूल कॉलेजेस के बीच में कोलैबोरेशन होता है तो ये दोनों के लिए फ़ायदेमंद होगा। इंडस्ट्री को स्किल्ड लेबर मिल जाएगी, कॉलेज से पास आउट हुए स्किल्ड लेबर मिल गई, उनको ट्रेनिंग नहीं देनी पड़ी, और कॉलेजेस के लिए फ़ायदा हो गया कि वो अपने स्कूल कॉलेजेस में बच्चों को ट्रेनिंग दे सकते हैं, राइट। तो म्यूचुअली बेनिफिशियल ये एक प्रावधान है। Determining and managing impediments to collaborations between industry and academia requires a multi-pronged approach. बोल रहे हैं जो भी impediments क्या होते हैं, जो अवरोध होते हैं, रुकावटें होते हैं, तो जो भी रुकावटें इस कोलैबोरेशन इंडस्ट्री और एकेडमिया के बीच में कोलैबोरेशन आ रही हैं उनको डिटरमाइन करना, मतलब उनका पता लगाना और फिर उनके से निपटना, ये मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच है। यानी कि किसी एक प्लान से, एक चीज़ से ख़त्म नहीं हो सकती, इसके लिए आपको मल्टीपल प्लान्स बनाने पड़ेंगे, मल्टीपल यहाँ पे हथियार यूज़ करने पड़ेंगे, तब जाके ये समस्या दूर होगी। Merely posing, possessing expertise in a particular field is not enough to be an intellectual. बोल रहे हैं कि केवल किसी पर्टिकुलर फील्ड में बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट होने से आप इंटेलेक्चुअल यानी कि बहुत ज़्यादा ज्ञानी नहीं हो सकते। तो ये जो है पी स्टेटमेंट, ये इसके साथ मैच कर रहा है, कोलैबोरेशन वाली बात के साथ मैच कर रहा है, नहीं कर रहा ना, तो इनकरेक्ट हो गया। However most Indian higher education institutes have not focused on such collaboration. ये कोलैबोरेशन की बात कर रहा है इंडस्ट्री और कॉलेज के बीच का कोलैबोरेशन की, कि हालाँकि ज़्यादातर जो इंडिया में हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स हैं वो इस तरह की चीज़ों के ऊपर, इस तरह के कोलैबोरेशंस के ऊपर या फिर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के ऊपर या फिर टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के ऊपर फोकस नहीं करते हैं। तो क्यू हो गया हमारा एस टू, ठीक है, तो क्यू करेक्ट है। अब देखो क्यू से जुड़ा हुआ एक तो पी क्यू है और एक क्यू एस है। अब पी हमें पता है कि यहाँ पे वैलिड नहीं है, तो बच गया क्या, Q S, option D is correct.
Chinese leader Xi Jinping ordered greater protection for foreign companies. अब यहाँ पे चाइनीज़ लीडर की कहाँ बात आ गई इस कोलैबोरेशन के बीच में, तो ये इनकरेक्ट हो गया। While universities conduct and encourage basic research, many of them do not capitalize on the same research by commercializing their IP. They may they miss out on likely gains from patents, licensing or startup companies. So option S is correct, Q and S, option D is correct. It was revealed that nearly 70 lakh mobile phone connections involved in cyber crime and financial fraud have been disconnected so far. बोल रहे हैं कि ये साफ हुआ, स्पष्ट हुआ कि 70 लाख मोबाइल फ़ोन कनेक्शंस थे जो कि किसी ना किसी साइबर क्राइम से जुड़े हुए थे, फाइनेंशियल फ्रॉड से जुड़े हुए थे, वो डिस्कनेक्ट कर दिए गए। A sum of rupees 900 crore lost by 3.5 lakh victims have been recovered. 900 crore का रुपए, ठीक है, 900 करोड़ रुपए की संख्या जो है बरामद की गई, जो कि 3.5 लाख लोगों से लूटी गई थी, ठीक है, वो बरामद कर ली गई। Widespread user awareness about cyber fraud and improved multi-agency cooperation emerged as the core element of the strategy to tackle the menace. बोल रहे हैं कि लोगों को अवेयर करना, ठीक है, ज़्यादा लोगों के, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयर करना किसके बारे में, साइबर क्राइम के बारे में, और मल्टी एजेंसी कोऑर्डिनेटर मतलब क्या हुआ कि जैसे पुलिस का, साइबर सिक्योरिटी सेल का और सीबीआई, इन सब का मतलब आपस में कोऑर्डिनेशन, ये क्या हुआ, बेहतर किया गया। किसके लिए, ताकि इस परेशानी से, इस चालाकी से निपटा जा सके, ठीक है। The discussions at a meeting convened recently by the Center on Issues Related to Financial Cybersecurity and Digital Payment Fraud left no one in doubt about the enormity of the challenge at hand. बोल रहे हैं कि जो भी डिस्कशन हुए, कहाँ पे एक मीटिंग हुई हाल फिलहाल में केंद्र के द्वारा इस मसले पे, ऑन इश्यूज, किस मसले पे, जो मसला फाइनेंशियल साइबर सिक्योरिटी या digital payment, digital payment fraud से जुड़े हुए, नो वन, कोई भी इस दुविधा में नहीं था, डाउट में नहीं था अबाउट the enormity, इस मसले की कि, कि कितना बड़ा ये भयानक और कितना बड़ा ये मसला है, इसका किसी को भी शक नहीं था। तो ये हमारा ओपनिंग स्टेटमेंट होगा, क्योंकि एक मीटिंग हुई, उसी के अंदर जो जो चीज़ें पता चली, it was revealed, find out हुआ, वो पता चला ना।
Improving response time in handling alerts on online fraud and enhanced information sharing, it was stressed, could provide the decisive edge in dealing with scamsters. बोल रहे हैं कि रिस्पॉन्स टाइम कम करना, ठीक है, कि बेहतर करना कि भाई जैसे कंप्लेन आई उसके कितनी देर बाद हम, कितनी जल्दी हम उसको रिस्पॉन्स करते हैं, कितनी जल्दी हम उसके ऊपर एक्शन लेते हैं, ठीक है, ये जानना, ये बेहतर करना कि ऑनलाइन फ्रॉड से जुड़े हुए या कोई इन्फॉर्मेशन हमारे साथ दी गई कि भाई हाँ जी ऐसा कुछ हुआ है, उसके ऊपर कितनी जल्दी एक्शन लिया जाता है, ये ज़ोर दिया गया कि क्या हो सकता है, इससे हमें एक डिसाइसिव एज मिल सकता है, एक अपर हैंड मिल सकता है अगर हमने इन स्कैमस्टर से डील करना है तो। तो ये तो लास्ट स्टेटमेंट हो गया कि भाई उस मीटिंग में अंततः क्या कंक्लूड किया गया कि भाई हमें ये करना चाहिए। पहले रिवील किया गया, मीटिंग हुई, मीटिंग में रिवील किया गया कि सत्तर लाख लोगों का, सत्तर लाख मोबाइल फ़ोन कनेक्शंस जो हैं वो डिस्कनेक्ट कर दिए गए हैं, ठीक है। अब ये कंज्यूमर अवेयरनेस की वजह से ही हम इसको निपट सकते हैं, ये हो गया थर्ड पॉइंट। और फोर्थ पॉइंट कि हमें अपना रिस्पॉन्स टाइम बेहतर करना पड़ेगा। तो अरेंजमेंट क्या बन रहा है, C A B D, C A B D, option B is correct. An unparalleled popularity, unparalleled मतलब जो जैसा किसी दूसरे के पास नहीं है, इतना पॉपुलर वो हो गया, ठीक है, कोई उसका मेल नहीं कर सकता। The Lotus Temple has always enjoyed, Lotus Temple के पास अक्सर ही रही है, क्या रही है, an unpopular unparalleled popularity as shown by its predominance in literature and art throughout the length and breadth of India from the earliest times down to present day. बोल रहे हैं कि जो लोटस टेम्पल है उसके पास हमेशा से ही, चाहे हिंदुस्तान के टॉप से लेके बॉटम, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, चाहे हम पुराने समय की बात करें तब की, चाहे अभी की नए प्रेजेंट टाइम्स की बात करें तब की, इसके पास हमेशा से ही एक अनपॉपुलर अनपैरेलल्ड पॉपुलैरिटी रही है, ठीक है। तो हमें ये चीज़ तो समझ में आई कि हम बात कर रहे हैं लोटस टेम्पल के बारे में, तो वो जो लाइन है वो फर्स्ट पार्ट होगी कि लोटस टेम्पल के पास हमेशा से रही है, ठीक है। तो लोटस टेम्पल यानी कि क्यू हमारा फर्स्ट पॉइंट होगा। अब Q first point A C D में है और बी जो है एलिमिनेट हो जाता है। क्यू के बाद में पी पॉइंट आएगा क्योंकि उसके पास हमें हमेशा से एक पॉपुलैरिटी रही है, ठीक है। ये हो गया सेकंड पॉइंट, यानी कि ए और डी वैलिड है, सी एलिमिनेट हो जाता है। इसके बाद में आता है एस पॉइंट कि पूरा कश्मीर से कन्याकुमारी, ईस्ट से वेस्ट, ठीक है, हिंदुस्तान में, और चाहे पुराने समय की बात करें, पुराने दौर की बात करें, चाहे अभी की बात करें, ये हमेशा से पॉपुलर रहा है। So option A Q P S R is correct, Q P R S is incorrect.
After 18 hours of persistent pursuit and persecution, the little prince was at last deserted by the rabble and left to himself. बोल रहे हैं कई घंटों की यातना प्रताड़ना के बाद में जो छोटा राजकुमार था उसको भीड़ के द्वारा छोड़ दिया गया अपने हाल पे, ठीक है। तो परसिस्टेंट, परसिस्टेंट लगातार होने वाला, ठीक है। परसिक्यूशन, परसिक्यूशन के स्पेलिंग होते हैं P E R S E C U T I O N, persecution. तो स्पेलिंग किसके गलत है? Option C persecution is correct. The doctors gave him more powerful drugs in the dash hope that when that he might recover. तो इंजेक्शन कहाँ दिया जाता है? When, when hope नहीं बोला, व्हेन मतलब जब होप होगी, कब होप होगी, ठीक है। वेन, वेन होते हैं नाड़ियाँ, नसें, ठीक है। ये वेन है, नाड़ियाँ नसें। वेन है कि, अ, धीरे धीरे कम होना साइज में, अ, होप में, संख्या में, किसी भी चीज़ में थोड़ी कमी आना। और वेन मतलब बेकार ही, व्यर्थ ही, है ना। हम बोलते हैं ना कि बेकार ही उसने ये काम करा, इसका तो कोई फ़ायदा हुआ नहीं। तो डॉक्टर्स ने इस उम्मीद में कि भाई वो जल्द ठीक हो जाए, इस उम्मीद में उसको बेकार में ही ड्रग दे दिया, इंजेक्शन दे दिया किसी चीज़ का, ठीक है। So option D is correct. In order to protect his identity, the spy had to efface all evidence of his true name and occupation from his personal documents. तो अपने पहचान को बचाने के लिए, छुपाने के लिए जो स्पाई था, स्पाई कौन होते हैं? जासूस। तो उसको क्या करना था, सारे एविडेंस मिटाने थे ना, अपने नाम से जुड़े हुए, अपने काम से जुड़े हुए सारे डॉक्यूमेंट, अ, सारे डॉक्यूमेंट्स मिटाने थे। तो इफेस मतलब मिटाना, डिस्ट्रॉय करना, रिवील मतलब उजागर करना, क्लैरिफाई मतलब स्पष्ट करना, मेंटेन मतलब बनाए रखना, डिस्ट्रॉय मतलब तबाह करना, मिटा देना। So option D is correct. Comprehend, comprehend मतलब समझना, जैसे कि आपसे कोई कुछ समझा रहा है आपके टीचर तो, या फिर आपके कोई सीनियर कलीग, तो आप बोलोगे sir I am unable to comprehend, यानी कि मुझे समझ नहीं आ रहा आप क्या कह रहे हैं, ठीक है। डिस्टॉर्ट, डिस्टॉर्ट मतलब कुछ चीज़ ख़राब हो जाना, कोई चीज़, अ, पेंटिंग है चाहे कोई पिक्चर है वो ख़राब हो गई, ठीक है, अब वो किसी काम की रही नहीं, जैसे पहले थी क्लियर वैसे रही नहीं, ठीक। अब आजकल तो उसको एब्स्ट्रैक्ट आर्ट करके बो-, बेच भी सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मतलब है, अ, ख़राब होने का, ठीक है। डेटर, डेटर मतलब किसी चीज़ को रोकना। एसिमिलेट, एसिमिलेट मतलब समझ लेना। और, अम, कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है जटिल। तो यहाँ पे समझने से जुड़ा हुआ क्या चीज़ है? एसिमिलेट। तो एसिमिलेट क्या हो गया? सिम-, सिनोनिम हो गया कॉम्प्रिहेंड का।
सिनोनिम हो गया कॉम्प्रिहेंड का। Suman has bought a black and a white shawl to wear with her new dress. तो उसने अपने नए ड्रेस के साथ पहनने के लिए एक शॉल खरीदी है जो ब्लैक एंड वाइट है। A black and a white मतलब हो गया दो शॉल्स खरीदी, एक ब्लैक कलर की खरीदी, एक वाइट कलर की खरीदी, लेकिन उसने ड्रेस के साथ पहनने के लिए एक शॉल खरीदी है जो ब्लैक एंड वाइट कलर की है। तो जब एक ही चीज़ को डिफाइन कर रहे हैं दो एडजेक्टिव्स, तो एडजेक्टिव्स क्या हो गया, जो क्वालिटी बताएगा, राइट। तो यहाँ पे नाउन की क्वालिटी बता रहे हैं, शॉल एक नाउन है, नाउन की क्वालिटी बता रहे हैं ब्लैक एंड वाइट की उसके कलर किस टाइप का है, ठीक है। तो दो एडजेक्टिव्स एक ही नाउन की अगर क्वालिटी बताते हैं तो आर्टिकल पहले वाले के साथ में आएगा, दोनों के साथ में नहीं आएगा, ठीक है। Suman has bought a black and white shawl to wear with her new dress. A black and a white shawl नहीं होगा, black and white shawl. Like a cat on a hat tin roof, hot tin roof. अब इसका मतलब क्या हुआ कि अब बड़ी ही गुस्से की, परेशानी की स्थिति में है, चिड़चिड़ापन है। जैसे कि आप ये समझ लो कि एक बिज-, बिल्ली है, उसको अगर आप गरम-गरम टीन की छत के ऊपर खड़ा कर देंगे तो वो इधर से उधर नाचने लगेगी ना, कूदने लगेगी, क्योंकि उसके पैरों में परेशानी हो रही है, राइट। तो जब आप परेशान होते हैं तब आप क्या करते हैं, बेचैन से हो जाते हैं, इधर से उधर घूम रहे होते हैं, ठीक है, या फिर चिड़चिड़े से हो जाते हैं। So studying very hard, being lazy, being in a state of agitation. Option C is correct. Most of the people say that some people fight for the cause, but most of them don't support it. देख, बोल रहे हैं कि अक्सर लोग ये चीज़ कहते हैं कि हम लोग किसी वजह के लिए लड़ रहे हैं, किसी, अम, कारण से लड़ रहे हैं, लेकिन उनके कथनी और करनी में अंतर होता है। Are out of frying pan into the fire, मतलब एक परेशानी से निकले दूसरे में अटके, आसमान से टपके खजूर में अटके। Spare the rod and spoil the child, यानी कि बच्चे को मारने से वो बिगड़ जाता है, लाड प्यार से भी बच्चा बिगड़ जाता है और मारने से पीटने से भी बच्चा बिगड़ जाता है। पे ओनली लिप सर्विस, केवल शब्दों की भाषा बोलते हैं, केवल शब्दों से वो कर रहे होते हैं कॉज के लिए फाइट, असल में नहीं, असल में उनका मकसद प्रॉफिट ही होता है, ठीक है। So option C is correct. Mind their P's and Q's, इसका मतलब होता है एकदम चौकन्ना रहना, एकदम ध्यानपूर्वक सारे काम करना। So option C is correct. The Greeks are considered to be courageous race valuing the knowledge, beauty and wisdom. अब इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड हमें यहाँ पे बताना है, तो यहाँ पे देखो विजडम के स्पेलिंग, विजिडम होता है या विजडम होता है, W I S D O M, ठीक है, विजडम। तो ऑप्शन ए के स्पेलिंग इनकरेक्ट है।
The theory और फिलोसफी ऑफ लॉ, लॉ से जुड़ी हुई कोई भी चीज़ किससे बनती है? ज्यूरी, ठीक है। ज्यूरी कहाँ आता है? लॉ में आता है। तो ज्यूरिस्प्रूडेंस मतलब लॉ से जुड़ी हुई चीज़, यानी कि लॉ की फिलॉसफी या थ्योरी जो होता है उसको ज्यूरिस्प्रूडेंस बोलते हैं। पैसिफिज्म, पैसिफिज्म मतलब कि भाई हमने लड़ाई झगड़ा नहीं करना, जैसे गांधी जी थे अहिंसावादी, ठीक है। कॉस्मोलॉजी, कॉस्मोलॉजी का मतलब होता है पूरा हमारा जो यूनिवर्स है उसकी स्टडी करना। फिलिया, फिलिया मतलब स्नेह, प्यार। So option A jurisprudence is correct. Animals specially on a farm regarded as an asset, उन्हें जानवर खास तौर पे जो, अ, खेतों में होते हैं, किसी फार्म में होते हैं, उसको क्या मानते हैं? लाइव स्टॉक। क्या बोला जाता है उसको? लाइव स्टॉक। उसको हमारी एसेट, पूंजी मानते हैं ना, क्योंकि आप उनको बेचेंगे तो भी आपको पैसा मिलेगा, राइट। तो लिविड, लिविड का मतलब होता है नाराज। लिवरी स्टेबल, इसका मतलब होता है जहाँ पे, अ, इनको रखा जाता है, जानवरों को रखा जाता है। स्टेबल क्या होता है? स्टेबल अस्तबल को बोलते हैं। तो लिवरी स्टेबल मतलब घोड़े वाला जो अस्तबल होता है वो। लाइवलीहुड यानी कि रोजगार, और लाइव स्टॉक यानी कि जो हमारे पशुधन है उसको बोलते हैं livestock. So option D is correct. Tall promises were being made by each candidate. हमारे हर एक पॉलिटिशियन जो है वो बड़े-बड़े वादे करता है। सो बाय ईच कैंडिडेट, तो ईच कैंडिडेट हमारा फर्स्ट पार्ट आ जाएगा, सब्जेक्ट आ जाएगा। ईच कैंडिडेट वर बीइंग है ना, I N G, B की I N G form है, तो was making tall promises. Each candidate made, past की घटना नहीं है। ईच कैंडिडेट can make, कर सकता नहीं है पर करते हैं। ईच कैंडिडेट हैज मेड भी नहीं आएगा। Each candidate was making tall promises, option D is correct. As I dash the stream and began climbing the hill, जैसे ही मैंने नदी, स्ट्रीम क्या होता है, नदी का बहाव, ठीक है, नदी पार करी या छोटे से ता-, छोटे सी, अ, जो ब्रुक होती है वो हो सकता है स्ट्रीम, ठीक है, कि जैसे मैंने वो पार करी और मैं हिल की तरफ चढ़ रहा था, the grunting and chattering increased. आपने कभी देखा है कि, अ, जैसे आप किसी जंगल के इलाके में हो और आसपास आपके कोई शेर, चीता या फिर डॉग भी हो, कैनाइन एनिमल भी हो, सांप वगैरह भी हो, तो जो पक्षी हैं आसपास के बंदर हैं वो बहुत ज़्यादा ज़ोर से हलचल करने लग जाते हैं, चिल्लाने लग जाते हैं, राइट। तो बोल रहे हैं कि वहाँ पे ग्रंटिंग और चैटरिंग की आवाज़ें बढ़ने लगी। As though the langurs were trying to warm, warn me of some hidden danger. ऐसा लग रहा था मानो कि वहाँ के जो लंगूर थे वो मुझे किसी छुपे हुए खतरे के बारे में चेतावनी दे रहे थे। I looked up, मैंने ऊपर देखा, and saw great orange gold leopard, और मैंने वहाँ पे एक ग्रेट ऑरेंज गोल्ड लेपर्ड को देखा। ये भी, अ, लेपर्ड की कोई प्रजाति होगी, ठीक है।
Sleek and spotted dash on a rock about twenty feet away from him from me. तो स्लीक और स्पॉटेड था, उसके ऊपर डॉट डॉट्स लगे हुए थे और मेरे से लगभग बीस फीट की दूरी पर था। The leopard looked at me once, उसने मेरी तरफ एक बार देखा, briefly and with an air of disdain, और बोल रहे हैं कि कोई इंटरेस्ट नहीं, खुद को सुपीरियर समझने वाली हवा के साथ में उसने मेरे को एक बार देखा और फिर थोड़े समय के लिए, और ये मानते हुए कि वो ज़्यादा सुपीरियर है, and then sprang into a dense thicket, और वो चला गया, जंगल के घने पत्तियों में चला गया। Making dash no sound as it melted into the shadows, और जब वो गायब हो रहा था, देखते देखते गुम हो रहा था, तब कोई उसके पास से हलचल आवाज़ नहीं आ रही थी। I had dash the leopard in his quest for food, मैंने उसको, वो अपने खाने की खोज में निकला हुआ था और मैंने उसको डिस्टर्ब कर दिया, ऐसा लग रहा है। But a little later I heard the quickening cry of a barking deer as it fled through the forest. लेकिन थोड़ी ही देर बाद मुझे एक तेज़ी से हाँफने वाली आवाज़ें जो सुनाई दे रही थी, एक, अ, चिल्लाते हुए डियर की, थोड़े ही देर में, जैसे वो फॉरेस्ट में जा रहा था तब। After that dash I did not see the leopard, उस एनकाउंटर के बाद मैंने उस लेपर्ड को दोबारा नहीं देखा। As I cross the stream, तो वो नदी पार कर रहा होगा ना, एंटर्ड, घुसते ही पहाड़ी के ऊपर, नदी के अंदर पहाड़ी के ऊपर कैसे चढ़ेगा। ड्राउंड, अगर डूब गया तो भी पहाड़ के ऊपर कैसे चढ़ेगा। पास्ड, पास्ट मतलब यहाँ से आगे बढ़ गया, ठीक है, गुजर गया वो आगे, तो फिर वो कैसे, अ, पहाड़ी के ऊपर चढ़ेगा। तो यहाँ पे option A crossed is correct. I looked up and saw a great orange gold leopard, sleek spotted dash on a rock, swinging, वो हिल रहा था रॉक के ऊपर, डांस कर रहा था वो रॉक के ऊपर, पॉइज्ड, पॉइज्ड मतलब एकदम बैलेंस बना के पोजीशन में तैयार था, प्लेइंग, वो खेल रहा था रॉक के ऊपर। तो जब वो खाना ढूंढ रहा है तो जाहिर सी बात है ना स्विंग कर रहा होगा, ना डांस कर रहा होगा, ना प्ले कर रहा होगा, क्या होगा, poised. Option C is correct. The leopard looked at me once, briefly and with an air of disdain, and then sprang into a dense thicket, making dash no sound. Hardly no sound नहीं होता, साइलेंटली नो साउंड नहीं होता, लाउडली नो साउंड नहीं होता, एब्सोल्युटली यानी कि बिल्कुल भी कोई आवाज़ किए बिना। So option D is correct. I had dash the leopard in his quest for food. मैंने लेपर्ड को क्या कर दिया, परेशान कर दिया ना उसकी खाने की खोज में। डिस्टर्ब्ड, परेशान करना, फैसिलिटेट, मदद करना। हाँ, अगर आप खुद उसका भोजन बन जाते तो उसकी ज़रूर मदद हो जाती। हेल्प्ड, मदद करना, प्रिवेंटेड, बचाना। सो मैंने उसको डिस्टर्ब किया। Option A is correct. After that dash I did not see the leopard again. After that encounter, उस अचानक हुई मुलाकात के बाद में, क्वेरल, लड़ाई के बाद में, मीटिंग, कोई प्लान्ड मीटिंग होगी जहाँ पे आपने पहले सोचा होगा कि हमने मिलना है। एक्सचेंज, कुछ आदान प्रदान करना, तो यहाँ पे कुछ आदान प्रदान नहीं हुआ, कोई लड़ाई नहीं हुई, कोई मीटिंग नहीं हुई। After that encounter, I did not see the leopard again, option A is correct. That's all, आज के सेशन में इतना ही। Thank you so much for watching. अगर कंटेंट पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then keep learning and keep practicing. Bye bye.